प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की धाक दुनिया में कैसी है ये सब को पता है मोदी आज एक ग्लोबल लीडर की तरह उभरे है दुनिया भर के नेताओं में जहां मोदी का रुत्वाद दिन बदिन बढ़ रहा है वहीं पडोसी पाकिस्तान के प्रधान मंत्री को हर तरफ एक तरह की शर्मिंदगी ही उठानी पड़ रही है 2014 में पहली बार प्रधान मंत्री बनने वाले नरेंद्र मोदी को कई देशों ने अपने सर्वोच नागरिक अवोर्ड से सम्मानित किया जिसमें से साओधी अरब और सैयुक तरब अमिराद जैसे इसलामिक देश भी शामिर भी वहीं दूसरी और पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इमरान खान को ये अवोर्ड अभी तक नहीं मिला दुनिया भर में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की स्विकारता को देखकर पाकिस्तान के सीने पर साप लोटने लगता है पाकिस्तानी निउस चैनल अपने प्राइम टाइम बुलिटिन में बड़े बड़े एक्सपर्ट को लेकर इस बात पर घंटो चर्चा कर रहे हैं कि आखिर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को दुनिया भर के देश हाथो हाथ क्यों लेते हैं और पाकिस्तानी प्रधान मंत्री को भाव क्यों नहीं देते हैं दरसल किसी विदेश की विदेश नीती का जो सबसे एहम पहलू होता है वो इस पर निर्भर करता है कि देश के अंदर सरकार का प्रदर्शन कैसा है देश का एक्सपोर्ट कितना है, फॉरन ट्रेड कितना है, देश की अर्थ व्यवस्था कितनी मजबूत है इसके अलाबा ये भी निर्भर करता है कि विदेश में जो आपके देश के लोग काम कर रहे हैं, उनमें जादा तादाद किसकी है अब अगर हम इन तत्यों पर गौर करें तो पाएंगे कि खस्ता हाल पाकिस्तान भारत के आगे कही नहीं टिकता जहां इमरान खान के राज में पाकिस्तान के अर्थ्वेवस्था गर्थ में जा रहे हैं, तो वहीं मोधी राज में भारत की अर्थ्वेवस्था दिन बदिन आगे बढ़ती जा रहे हैं दूसरा तथ ही ये है कि सभी देश अपने नैशनल इंट्रेस्ट में काम करते हैं 125 करोड आबादी वाले भारत की मार्केट बहुत बड़ी जिसे दुनिया के तमाम देश सिर्फ इन्वेस्टमेंट करने की नजर से नहीं देख रहे हैं बलकि भारतिय मूल के बड़े बड़े उद्योग पतियों को अपने देश में इन्वेस्ट करने के लिए इन्वाइट भी कर रहे हैं और उनके अर्थवेवस्था में एहन योगदान दे रहे हैं अगर भारतिय मूल के लक्ष्मी नाराण मित्तल की बात करें तो उनकी कमपनी असलन मित्तल यूरोप की सबसे बड़ी स्टील कमपनी है भारत के लोग दुनिया की बड़ी-बड़ी कमपनियों में उच्छ पदों पर काम कर रहे हैं भारत अपनी सीमाओं को सुरक्षित रखने के लिए देश की सेना को मजबूत कर रहा है अगले 10 सालों में भारत करीब 100 बिलियन डॉलर का रक्षा सौधा करेगा लेकिन आतंकवादियों को पैदा करने वाले पाकिस्तान के पास इतना पैसा नहीं है कि वो इतना बड़ा रक्षा सौधा कर सके जिससे दुनिया की शक्तिशाली देश उसके साथ खड़े रहे लेकिन भारत के पास वो दम है कि दुनिया के तमाम शक्तिशाली देश भारत के साथ खड़े रहते हैं पाकिस्तानी टीवी पर हल्ला मचाने वाले बड़े-बड़े एक्सपर्ट भी इस बात को मानते हैं कि मोदी राज में भारत एक बड़ा एकनॉमिक पावर बन गया है भारत की ट्रेड और इन्वेस्टमेंट शम्ता इतनी बढ़ गई है कि खस्ता हाल पाकिस्तान उसके आगे कही नहीं टिकता नरेंद्र मोदी के शासनकाल में भारत एक बड़ी अर्थिवेवस्था के तौर पर दुनिया के सामने उब्रा है भारत के अर्थिवेवस्था लगातार विकास के पत पर अग्रसर है अमेरिका, ब्रिटे, रशिया, फ्रांस जैसे सूपर पावर आज भारत को अपने साथ खड़ा देखना चाहते हैं 2014 के बाद से भारत ने किस तरह तरक्की की है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कैसे एक ग्लोबल लीडर मने उसका एक उदाहरन तमाम देशों से उन्हें मिलने वाला सर्वोच नागरेक अवर्ड है एक नज़र डालते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिले अंतरराष्ट्री अवर्ड पर किंग अब्दुल अजीज सैश पुरसकार पियम मोदी 2016 में साओधी अरब के दौरे पर गए थे जहां पर उहें 3 अप्रेल को साओधी अरब के सर्वोच नागरेक सम्मान किंग अब्दुल अजीज सैश से नवाजा गया बता दें कि ये अवर्ड अभी तक किसी पाकस्तानी नेता प्रधानमंत्री को नहीं मिला है जून 2016 में पियम मोदी अफगानिस्तान के दौरे पर गए थे यहां पर पियम मोदी ने अफगान भारत मैत्री बांथ का उधगाटन किया था चार जून को अफगानिस्तान के राश्टपती अश्रफगनी ने पियम मोदी को वहां के सर्वोच नागरिक अवर्ड आमिर अमानुल्ला खान से सम्मानित किया था विदेशी महमानों को दिया जाने वाला ये फिलस्तीन का सर्विष्ट्रेष्ट अवर्ड है बाइलेटरल रिलेशन्स बहतर बनाने की कोशिशों के लिए प्रधानमंत्री नरेंडर मोदी को 10 फरवरी 2018 में ये पुरस्कार दिया गया इंटरनाशनल सोलर अलायंस को लेकर महत्वपून भूमिका निभाने और पर्यावरण के लिए एहम योगदान देने के लिए संयूक तुराश्ट्र संग ने अपना सबसे बड़ा पर्यावरण सम्मान चैंपियन्स ओफ दी अर्ट से पियम मोदी को सितंबर 2018 में नवाजा सियोल शांती पुरसकार पियम बनने के बाद अमीर और गरीब के बीच सामाजिक आर्थिक अंतर को कम करने के लिए अक्टोबर 2018 में साउथ कोरिया ने पियम मोदी को सियोल शांती पुरसकार से सम्मानित किया मोदी पहले भारतिये हैं जिन्हें सबोर्ट से नवाजा गया फिलिप कोटलर पुरसकार 14 जन्वरी 2019 को नई दिल्ली में पहली बार फिलिप कोटलर प्रेसिदेंशल पुरसकार से पियम मोदी को सम्मानित किया गया मार्केटिंग पर 55 से जादा किताबे लिख चुके फिलिप कोटलर नौथ वेस्टन युनिवरस्टी के लोग स्कूल ओफ मैनेजमेंट में मार्केटिंग प्रुफेसर है जिनके सम्मान में ये पुरसकार देश के सबसे लोग प्रियनेता को दिया जाता है भारत रूस की दोस्ती की दिशा में प्रतिश्टित विदेशी महमानों को दिया जाने वाला ये मालदीव का सबसे बड़ा अबॉड जून 2019 में प्येम मोदी को मालदीव ने निशान इस जुद्दीन से सम्मानित किया 24 अगस 2019 को बहरीन के तीसरे सर्वो चिनागरिक सम्मान दे किंग हमाद ओर्डर ओफ दुरेनिसा से प्येम मोदी को सम्मानित किया गया स्वच भारत अभियान के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 25 सितंबर 2019 को अमेरिका के न्यू यॉक में ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड से नवाजा गया बिल और मिलिंडा गेट्स फाउंडेशन की ओर से प्येम नरेंद्र मोदी को ये अवार्ड बिल गेट्स ने दिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिले अंतराष्ट्रे अवार्ड की ये फेहरिस्त बताती है कि दुनिया भर में कैसे उनका डंका बचरा है गौर तलब है कि इससे पहले सिर्फ दो पूर्फ प्रधानमंत्रियों को अंतराष्ट्रे अवार्ड से नवाजा गया बांगलादेश मुक्ति युद्ध के लिए पूर्फ प्रधानमंत्री इंद्रा गांधी को मर्नोप्रांत बांगलादेश का सर्वोच नागरे कवार्ड बांगलादेश फ्रीडम ओर्नर से सम्मानित किया गया तो वही मनमोहन सिंग को जापान और भारत के बीच 2009 में रणनीती साज़ेदारी के साथ दोनों देशों के रिष्टों को आगे बढ़ाने के लिए जापान का दूसरा सर्वोच नागरे कवार्ड ग्रैंड कॉर्डन ओफ पोलोनिया फ्लावर से नवाजा गया मनमोहन सिंग को प्रधानमंत्री पज से हटने के बाद इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था थैंक यू थैंक यू थैंक यू प्रसिदेंट रॉम्ट थैंक्स अलोट हावड़ी मैं फ्रेंड ये जो द्रश्चे है ये जो महोल है ये आग कल्पनिया है और जब टेक्सेस की बात आती है तो हर बात बव्य होने बिशाल होने ये टेक्सेस के स्वभाव में है आज टेक्सेस की स्पिरीट यहां भी रिफ्लेक्ट हो रही है इस अपार जनसमों के उपस्तिती केवल एरिफ्मेटिक तक ही सिमित नहीं है आज हम यहां एक नई हिस्ट्री एक नई हिस्ट्री बनते हुए देख रहे हैं और एक नई केमिस्ट्री भी एनर्जी की यह एनर्जी भारव और अमेरिका के बीच बढ़ती सीनर्जी की गवा है प्रेजिडन्ट क्रॉम्ब का यहां आना अमेरिका की महान डेमोकरिसी के अलग-अलग प्रतिनीदियों का चाहे वो रिपब्लिकन हो डेमोकरेट हो उनका यहां आना और भारत के लिए मेरे लिए इतनी प्रसंसा में काफी कुछ कहना मुझे बहुत सुपकामराई देना स्टेनी होयर सेनेटर कॉर्णिन सेनेटर क्रूज और अन्य साथियों ने जो भारत की प्रकेती के बारे में कहा है जो प्रसंसा की है वो अमेरिका में रहने वाले भारतियों का उनके सामर्थ्य उनके एच्वमेंट का सम्मान है एक सो तीस करोड एनि वन पॉइंट थ्री बिलियन भारतियों का ये सम्मान है एलेक्टर रिप्रेजेंटेटरियों के अलावा भी बहुत से अमेरिकी मित्रा आज यहां इस कारकम में आये है मैं हर हिंदुस्तानी की तरफ से सभी का रदय से स्वागत करता हूँ मैं इस कारकम के आयोज़कों को भी बधाई देता हूँ मुझे बताया गया है कि इसके लिए बड़ी संख्या में लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया था लेकिन जगह की कमी किये कारण हजारों लोग यहां नहीं आ पाए जो लोग यहां नहीं आ पाए मैं व्यक्तिकत रुप से उनसे ग्षमा मांगता हूं दूस्त दुरस्त किया और जैसा कि प्रसेडेंट ट्रम कह रहे थे हैं कि यह सिद्ध किया कि हुष्टन इस ट्रॉंग कि व्यक्तिकत रुप ट्रॉंग